इस वीडियो में हम prapatra 24 यानी कि मतदान अभिकर्ता की नियुक्ति पत्र का जो प्रारूप है वो कैसे भरेंगे ये बताने वाले हैं। आप ध्यान से सुनिएगा, चार पदों पर मतदान हो रहा है, ग्राम पंचायत सदस्य, ग्राम प्रधान, जिला पंचायत सदस्य और क्षेत्र पंचायत सदस्य। यानी कि आपको चारों के लिए अलग-अलग मतदान अभिकर्ताओं की नियुक्ति पत्र का प्रारूप भरना होगा। लेकिन उससे पहले कुछ बातें हैं, आप ध्यान से सुन लीजिए। जहां पर भी आपका बूथ है, यानी कि जिस भी बूथ पर आप पोलिंग करवाने जा रहे हैं, वो जो बूथ होगा वो कुछ वार्डों को मिलाकर बनाया गया होगा। शायद वो दो वार्ड भी हो सकते हैं, तीन वार्ड का भी बूथ हो सकता है, चार वार्ड का भी बूथ हो सकता है, एक वार्ड का भी बूथ हो सकता है अगर वार्ड बड़ा हो। तो जैसे कि मैंने यहाँ उदाहरण के तौर पर लिख दिया है कि वार्ड संख्या एक से लेकर चार तक। अब देखिए, अगर आप ग्राम पंचायत सदस्य के लिए एजेंट बनाने जा रहे हैं तो सबसे पहले आपको ये देखना होगा कि किन किन वार्डों से प्रत्याशी खड़े हुए हैं। अगर सभी वार्डों से प्रत्याशी खड़े होंगे तो आपको सभी वार्डों का पोलिंग एजेंट बनाना होगा, और अगर एक या दो वार्डों से खड़े होंगे तो आपको उस वार्ड का पोलिंग एजेंट बनाना होगा। तो देखिए, ग्राम पंचायत सदस्य के लिए जब आप पोलिंग एजेंट बनाएंगे तो उसके लिए जो आप ये नियुक्ति पत्र भरेंगे वो आप कैसे भरेंगे, आप ध्यान से देखिएगा। देखिए, सबसे पहले यहाँ पर लिखा है कि वार्ड क्रमांक। तो सबसे पहले आप ये देख लीजिए कि आप किस वार्ड के लिए मतदान अभिकर्ता की नियुक्ति करने जा रहे हैं। अगर आप पहले वार्ड के लिए ये फॉर्मेट भरने जा रहे हैं तो आपको एक लिखना होगा। अगर आप दूसरे वार्ड के लिए पोलिंग एजेंट बनाने जा रहे हैं तो आपको दो लिखना होगा। और अगर आपके बूथ पर वार्डों की संख्या छह, सात, आठ कुछ इस तरह से है तो जिस भी वार्ड का आप पोलिंग एजेंट बनाने जा रहे हैं उस वार्ड का क्रमांक आपको यहाँ पर लिखना होगा। अब आपको यहाँ पर जहाँ पर सी लिखा है इसे काट देना होगा। इसकी जरूरत कब पड़ेगी मैं आपको आगे बताऊंगा। इसमें आगे लिखा है कि तक ग्राम पंचायत के लिए सदस्य, उसके बाद ये वाला जो स्पेस है यहाँ पर आप ग्राम पंचायत का नाम लिख दीजिएगा। वो बूथ जिस भी स्कूल में है, वो स्कूल जिस ग्राम पंचायत में पड़ता है, आपको उस ग्राम पंचायत का नाम लिख देना होगा। निर्वाचक नामावली के ऊपर एक स्लिप चिपकी होगी, उसमें ये सब कुछ लिखा होगा, ग्राम पंचायत का नाम वगैरह सब कुछ लिखा होगा। इसके आगे लिखा है कि ग्राम पंचायत के लिए प्रधान, इसको काट दीजिएगा, यहाँ भी काट दीजिएगा, यहाँ भी काट दीजिएगा। उसके बाद जिला पंचायत के निर्वाचन क्षेत्र क्रमांक, इसको भी काट दीजिएगा। अब देखिए, जहाँ पर यहाँ पर मे लिखा हुआ है, इसके बाद का जो स्पेस होता है वहाँ पर प्रत्याशी का नाम लिखा जाता है। जिस भी प्रत्याशी के लिए आप पोलिंग एजेंट बनाने वाले हैं उसका नाम यहाँ पर लिखा जाता है। और जहाँ पर यहाँ पर हूँ लिखा है, यहाँ पर निर्वाचन अभिकर्ता का नाम लिखा जाता है। अब ध्यान से सुनिएगा आप लोग कि प्रत्याशी का नाम तो समझ में आ रहा है कि जो प्रत्याशी होता है उसका नाम लिख सकते हैं, ये निर्वाचन अभिकर्ता कौन होता है। तो देखिए, आप ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पर देखिए, अगर आप यहाँ नीचे देखेंगे तो यहाँ पर लिखा है प्रत्याशी ऑब्लिक निर्वाचन अभिकर्ता के हस्ताक्षर। तो देखिए, जो आप पोलिंग एजेंट की नियुक्ति करने वाले हैं, पोलिंग एजेंट यानी कि मतदान अभिकर्ता से पहले भी एक अभिकर्ता होता है जिसे निर्वाचन अभिकर्ता कहते हैं। ये जो निर्वाचन अभिकर्ता होता है वो प्रत्याशी का प्रस्तावक होता है। इसके पास भी उतने ही अधिकार होते हैं उस दिन जितने प्रत्याशी के पास होते हैं। तो मतदान अभिकर्ता की जो नियुक्ति होती है वो प्रत्याशी के भी सिग्नेचर से हो सकती है और निर्वाचन अभिकर्ता के सिग्नेचर से भी हो सकती है। जिसके भी सिग्नेचर से उसकी नियुक्ति होती है उसके सिग्नेचर का जो स्पेसिमेन होता है, जो फॉर्मेट होता है, वो आपको सभी सामग्रियों के साथ मिलेगा। तो अगर मतदान अभिकर्ता की नियुक्ति से संबंधित जो सिग्नेचर का स्पेसिमेन है अगर वो प्रत्याशी का होगा तो आप यहाँ पर प्रत्याशी का नाम लिखेंगे।
और अगर वो निर्वाचन अभिकर्ता का होगा तो आप प्रत्याशी का नाम नहीं लिखेंगे, उस केस में आप निर्वाचन अभिकर्ता का नाम लिखेंगे। और अगर प्रत्याशी के नाम से होगा तो आप निर्वाचन अभिकर्ता का नाम नहीं लिखेंगे। ध्यान दीजिए इस बात को, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। अगर आप ये बात समझ गए हो तो आगे सुनिए। फिर उसके बाद यहाँ सुश्री के बाद मतदान अभिकर्ता जो पोलिंग एजेंट बनने वाला है उसका नाम आप लिखेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पर मतदान स्थल क्रमांक व नाम, ये भी आपको निर्वाचक नामावली पे लिखा हुआ दिख जाएगा। वो इस तरह से होगा। देखिए, पहले कोई नंबर होगा जैसे 92 प्राथमिक पाठशाला कक्ष संख्या एक, इस टाइप से वो लिखा होगा, तो आप ये लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पर मैंने आपको बता दिया कि अगर प्रत्याशी के सिग्नेचर से उसकी नियुक्ति हो रही होगी तो आपको इस फॉर्मेट को इतना भरने के बाद उसको देना होगा और यहाँ पर प्रत्याशी के सिग्नेचर करवाकर वो लाएगा। और अगर निर्वाचन अभिकर्ता के सिग्नेचर से उसकी नियुक्ति हो रही है तो भी वो जाकर निर्वाचन अभिकर्ता के सिग्नेचर यहाँ पर करवा के लाएगा। उसके बाद आपको यहाँ स्थान भरना है, दिनांक भरना है। उसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर वो जो एजेंट खुद जो एजेंट बनने जा रहा है वो सिग्नेचर करेगा, यहाँ पीठासीन अधिकारी सिग्नेचर करेगा, यहाँ पर स्थान लिख दीजिएगा और यहाँ पर दिनांक लिख दीजिएगा। तो इस तरह से मैंने आपको ग्राम पंचायत सदस्य के लिए जो आपको मतदान अभिकर्ता यानी कि पोलिंग एजेंट बनाना है उसका फॉर्मेट आप कैसे भरेंगे ये मैंने समझाने की कोशिश की। अब देखिए, अगर दूसरे वार्ड से भी कोई खड़ा है तो अब यहाँ पर आप केवल यहाँ चेंज कर देंगे दो, उसी के अनुसार आपको ये सारी चीज़ें आगे बदलनी होंगी। अब देखिए, अगर आप ग्राम प्रधान पद के लिए मतदान अभिकर्ता की नियुक्ति करने जा रहे हैं तो देखिए जिस बूथ पर आप ग्राम प्रधान पद का चुनाव करवाने जा रहे हैं उसके लिए केवल एक पोलिंग एजेंट की नियुक्ति होगी। हमने उदाहरण के तौर पे मान लिया कि जो हमारे बूथ पर वार्डों की संख्या है वो एक से चार है। तो देखिए, नियुक्ति पत्र भरने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर वार्ड क्रमांक लिखना होगा। तो देखिए, वार्ड क्रमांक एक से चार तक जो भी होगा आपके यहाँ वो वहाँ से वहाँ तक आप लिख दीजिएगा। इसमें आगे लिखना है कि तक ग्राम पंचायत के लिए सदस्य, यहाँ पर आप ग्राम पंचायत का नाम लिखेंगे। उसके बाद आपको इसके बाद यहाँ पर क्रॉस कर दीजिएगा, यहाँ पर भी क्रॉस करना है, यहाँ पर भी क्रॉस करना है और यहाँ पर भी क्रॉस करना है। फिर जैसे कि मैंने आपको पीछे बताया था, मे के बाद यहाँ पर प्रत्याशी का नाम आता है और हूँ के बाद यहाँ पर निर्वाचन अभिकर्ता का नाम आता है। तो अगर ग्राम प्रधान पद का जो मतदान अभिकर्ता की नियुक्ति होने जा रही है, अगर वो प्रत्याशी के सिग्नेचर से हो रहा होगा तो यहाँ पर आप प्रत्याशी का नाम लिखेंगे, इसको काट देंगे। और अगर निर्वाचन अभिकर्ता के सिग्नेचर से हो रहा होगा तो आप इसको काट दीजिएगा और इसको लिख दीजिएगा। ये मैंने आपको पीछे भी बताया था। फिर यहाँ पर जो भी मतदान अभिकर्ता बनने जा रहा है, जो भी एजेंट बनने जा रहा है, उसका नाम लिख दीजिएगा। जो अप्लाई नहीं होगा उसको आप काट दीजिएगा। अगर वो पुरुष होगा तो श्रीमती सुश्री काट दीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर मतदान स्थल का क्रमांक व नाम लिखना होगा। वो मैंने आपको पीछे बताया था कि प्राथमिक पाठशाला इस टाइप से वो कुछ लिखा होगा, वो आप लिख दीजिएगा। उसके बाद अगर आपने यहाँ पर प्रत्याशी का नाम लिखा है तो आपको यहाँ पर सिग्नेचर प्रत्याशी के करवाने होंगे। और अगर आपने इसको काटा है, निर्वाचन अभिकर्ता का नाम लिखा है, तो उसका सिग्नेचर आपको यहाँ पर करवाना होगा। फिर यहाँ पर लास्ट में आप क्या करेंगे, यहाँ पर जो पोलिंग एजेंट बनने जा रहा है उसका सिग्नेचर होगा और यहाँ पर पीठासीन अधिकारी का सिग्नेचर होगा, स्थान और दिनांक लिख दिया जाएगा। अब देखिए, क्षेत्र पंचायत सदस्य यानी कि बीडीसी के अगर मतदान अभिकर्ता की आप नियुक्ति पत्र भरने जा रहे हैं तो आपको यहाँ पर वार्ड क्रमांक वही लिखना होगा जो वार्ड आपके बूथ पर है, एक से चार तक जो भी होगा वो आप लिखिएगा।
उसके बाद अगर देखिए, आप ध्यान से देखिएगा, अगर आप यहाँ पर ग्राम पंचायत का नाम लिखना चाह रहे हैं तो लिख दीजिएगा, अदरवाइज आप काट दीजिए, यहाँ पर भी काट दीजिए। आप ध्यान से सुनिए, आप बीडीसी के लिए मतदान अभिकर्ता की नियुक्ति कर रहे हैं तो यहाँ पर देखिए जहाँ पर क्षेत्र पंचायत लिखा है, इससे पहले आप ब्लॉक का नाम लिख दीजिएगा कि आपका बूथ जिस भी ब्लॉक में होगा वो आप ब्लॉक का नाम यहाँ पर लिख दीजिएगा। फिर देखिए क्षेत्र पंचायत के निर्वाचन क्षेत्र का क्रमांक आपको निर्वाचक नामावली के ऊपर जो पर्ची है वहां पर मिलेगा, उसे आप यहाँ पर लिख दीजिएगा। उसके बाद आपको जिला पंचायत के निर्वाचन क्षेत्र क्रमांक के आगे का जो स्पेस है उसको काट देना होगा। फिर वही बात आ गई कि मैं के आगे यहाँ पर प्रत्याशी का नाम लिखा जाता है और हूँ के आगे निर्वाचन अभिकर्ता का नाम लिखा जाता है। जिसके भी सिग्नेचर से इस मतदान अभिकर्ता की नियुक्ति हो रही होगी, जिसका स्पेसिमेन सिग्नेचर आपको सामग्री के साथ मिला है, उसका नाम आप यहाँ पर लिखेंगे। अगर प्रत्याशी का नाम होगा तो उसका नाम लिखेंगे और अगर निर्वाचन अभिकर्ता का नाम होगा तो उसका नाम लिखेंगे। अगर प्रत्याशी का नाम होगा तो इसको काटना होगा और अगर निर्वाचन अभिकर्ता का नाम होगा तो इसको काटना होगा। इसके बाद यहाँ पर मतदान अभिकर्ता का नाम लिखा जाएगा और यहाँ पर मतदान स्थल का क्रमांक व नाम लिखना होगा, प्राथमिक पाठशाला जो आपने पीछे लिखा है। उसके बाद यहाँ पर आपने जिसका भी नाम लिखा है उसके सिग्नेचर आपको करवाने होंगे, भेजना होगा उसको, वो जाके करवा के लाएगा। फिर यहाँ पर स्थान का नाम, दिनांक का नाम और फिर जो आपका पोलिंग एजेंट बनने वाला है उसका आपको यहाँ पर सिग्नेचर करवाना होगा। यहाँ पर पीठासीन अधिकारी के सिग्नेचर होंगे, स्थान और दिनांक आप यहाँ पर लिखवा देंगे। अब इसके बाद जिला पंचायत सदस्य का जब मतदान अभिकर्ता का आप नियुक्ति पत्र भरेंगे तो इसमें सबसे पहले आप वार्ड क्रमांक एक से चार तक लिख लेंगे। अगर आप चाहें तो ये एंट्रीज भर सकते हैं, अदरवाइज आप काट दीजिए, ये भी काट दीजिए, ये भी काट दीजिए, ये भी काट दीजिए। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जिला पंचायत के इससे पहले आपको जनपद का नाम लिखना होगा यहाँ पर, और यहाँ पर आपको जिला पंचायत के निर्वाचन क्षेत्र क्रमांक जो सेक्टर वगैरह में होता है, सेक्टर चार, सेक्टर पाँच, उस टाइप से आपको लिखना होगा जो भी आपको मिलेगा। अब आप देखिए, जब जिला पंचायत के निर्वाचन क्षेत्र क्रमांक को आप यहाँ पर लिख देंगे तो ये चीज क्लियर हो जाएगी कि आप जिला पंचायत के लिए पोलिंग एजेंट की नियुक्ति करने जा रहे हैं। अगर आप इनको नहीं भी भरेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद फिर वही बात आ गई, मैं के बाद यहाँ पर प्रत्याशी का नाम आता है, हूँ के बाद निर्वाचन अभिकर्ता का नाम आता है, जिसके भी सिग्नेचर का स्पेसिमेन आपको मिला हुआ है उसका नाम आप यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पर मतदान अभिकर्ता का नाम लिखेंगे, यहाँ पर मतदान स्थल का क्रमांक का नाम लिखेंगे, जिसका नाम आपने यहाँ पर लिखा है। अगर प्रत्याशी का नाम लिखा है तो यहाँ प्रत्याशी के सिग्नेचर करवाने होंगे आपको, और यहाँ पर अगर निर्वाचन अभिकर्ता का नाम लिखा है तो उसका आपको सिग्नेचर करवाना होगा। ये सब भरने के बाद आप जो पोलिंग एजेंट बनाने जा रहे हैं उसको ये दे दीजिएगा, वो सिग्नेचर करवा के लाएगा, और लाने के बाद आप वो सिग्नेचर मैच भी करवा लीजिएगा जो स्पेसिमन सिग्नेचर आपको मिला है। उसके बाद आप यहाँ पर उस एजेंट के सिग्नेचर करवाइएगा, यहाँ पर पीठासीन अधिकारी के सिग्नेचर होंगे, यहाँ पर स्थान और यहाँ पर दिनांक। तो मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से जो prapatra 24 और परिशिष्ट 5 है कि मतदान अभिकर्ता के नियुक्ति पत्र कैसे भरते हैं, वो आपको अच्छे ढंग से समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि सभी लोगों को लाभ मिल पाए। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।